Hey guys welcome to my channel Arnav education point. RPSC ने इंग्लिश की answer key जारी कर दी है और पिछली बार मैंने जो इंग्लिश की कट ऑफ बताई थी वो काफ़ी कम बता दी थी क्योंकि आ, मुझे पहले ज़्यादा लोग ऐसे मिले नहीं थे जिनके कि इंग्लिश में नंबर अच्छे खासे बन रहे हों, लेकिन बाद में मुझे काफ़ी लोग ऐसे मिले जिनके कि इंग्लिश में नंबर अच्छे खासे बन रहे थे। तो मैंने भी अब की बार प्रडिक्शन थोड़ी चेंज कर दी है। तो दोस्तों इस बार इंग्लिश के लिए सीट थी टोटल 304। इसके अलावा पेपर का लेवल मध्यम ही था, मॉडरेट था, मीडियम मान सकते हैं आप। तो कट ऑफ की बात की जाए तो इस बार जो जनरल कैटेगरी है इसके लिए कट ऑफ 320 से लेके 330 नंबर तक का रहने की संभावना है। जी हाँ दोस्तों, हालांकि ये नंबर थोड़े ज़्यादा हैं लेकिन लोगों के नंबर बन रहे हैं तो ये कट ऑफ रह सकती है। इसके अलावा ओबीसी की कट ऑफ 310 से लेके 320 नंबर के बीच रहने की संभावना है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी जो कि बिल्कुल नहीं है, इसकी कट ऑफ 300 से लेके 310 नंबर रह सकती है। एमबीसी कैटेगरी जो ये भी नई कैटेगरी ही है और इसकी भी कट ऑफ ईडब्ल्यूएस के बराबर ही रहने की संभावना है। इसके अलावा एससी और एसटी कैटेगरी की कट ऑफ 275 से लेके 285 नंबर के बीच में रहने की संभावना है। हालांकि ये कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा लगेगी, खासकर जो एससी एसटी के स्टूडेंट हैं, लेकिन इतने नंबर लोगों के बन रहे हैं और एससी और एसटी के बीच में मैक्सिमम 4-5 नंबर या 7 नंबर का फ़र्क रह सकता है, लेकिन रेंज जो है वो लगभग यही रहेगी। दोस्तों अगर आपके इस रेंज में नंबर बन रहे हैं तो आप मान सकते हैं कि आपका सिलेक्शन हो सकता है। बाकी तो रिजल्ट आने के बाद ही पता लगेगा, लेकिन आपके अगर नंबर कम बन रहे हैं तो अभी से नेक्स्ट एग्जाम की तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। हालांकि वो जो एग्ज़ाम है ये साल के अंत तक होने की पूरी संभावना है, सीट भी कम होगी तो आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, कंपटीशन बहुत ज़्यादा होगा, तो अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। तो आपके बेहतर भविष्य के लिए मेरी तरफ से शुभकामनाएं। Thank you.